नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप सभी का स्वागत है NewsClick के शो daily राउंड अप में। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। बजरंग दल के हमलावरों ने कानपुर में मुस्लिम युवक को पीटा, लगवाए जय श्री राम के नारे। हमारी दूसरी खबर में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की, जहाँ पर पूर्वांचल में पहुँची किसान आंदोलन की आवाजें, सरकार में घबराहट। छत्तीसगढ़ लेमरू हाथी रिजर्व में सरकार की तरफ से देरी, तीन साल में 45 हाथियों 204 नागरिकों की गई जान। पहली बार केंद्र ने स्वीकार किया कि ऑक्सीजन की कमी से कोरोना मरीजों की मौत हुई थी। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में 24 घंटों में 40,120 नए मामले, पाँच सौ पचासी मरीजों की मौत। उत्तर प्रदेश में अगले साल की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने को है, लेकिन राज्य में सांप्रदायिक घटनाओं में अभी से तेजी आ गई है। मामला उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर का है, जहाँ दो पड़ोसियों की लड़ाई यहाँ तक पहुँच गई कि हिंदूवादी संगठन बजरंग दल के हमलावरों ने गुरुवार को एक मुस्लिम रिक्शा चालक को जबरन जय श्री राम कहने पर मजबूर किया और उसे पीटा। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि भगवा गमछा पहने हमलावरों से पीट रहे 45 वर्षीय युवक की बेटी गुहार लगाती कह रही है कि मेरे पिता को छोड़ दो। एनडीटीवी की रिपोर्ट के मुताबिक मामला शुरू हुआ था दो पड़ोसी कुरेशा और रानी के बीच मोटरसाइकिल खड़ी करने की जगह को लेकर, जिसके बाद कुरेशा ने रानी पर मारपीट की एफआईआर दर्ज की थी, जबकि रानी ने कुरेशा के बेटों पर छेड़खानी का आरोप लगाकर एफआईआर दर्ज कराया था। बात तब बढ़ गई जब इसमें बजरंग दल कूद पड़ा। मीडिया रिपोर्टों के अनुसार गुरुवार को बजरंग दल के लोग कुरेशा के घर उनके बेटों को ढूँढने गए थे, मगर बेटे नहीं मिले तो सड़क पर रिक्शा चालक और कुरेशा के भाई अफ्तार को पकड़कर जय श्री राम के नारे लगवाए और उन्हें पीटा गया। वीडियो में अफ्तार की बेटी हमलावरों से अपने पिता को छोड़ने की गुहार लगाती रही। बजरंग दल ने इस मामले से पहले इलाके में एक बैठक भी की थी और दावा किया कि मुस्लिम शख्स इलाके की एक हिंदू लड़की का जबरदस्ती धर्म परिवर्तन करवा रहा था। बजरंग दल के हमलावरों ने कानून को अपने हाथों में लेते हुए व्यक्ति को police हिरासत में भी पीटा। police ने बताया कि पीड़ित की शिकायत के आधार पर 10 नामजद और अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। आइए सुनते हैं इस पर वरिष्ठ पत्रकार abhisar sharma का क्या कहना है।
इस तस्वीर को देखिए दोस्तों, असरार अहमद नाम के एक मुस्लिम युवक को उसकी सात साल की बेटी के सामने बेरहमी से पीटा गया। भीड़ ने, बजरंग दल के इन कार्यकर्ताओं ने उस पर दबाव डाला, मारा पीटा, जय श्री राम के नारे लगाने को कहा और यह सब कुछ हो रहा था उसकी सात साल की बेटी के सामने। यह सब कुछ हो रहा था police की मौजूदगी में।
असरार अहमद को इस कदर पीटा जा रहा है, लोगों को अंदाजा नहीं है कि हमने अपने समाज में इस कदर अंधेरा पिरो दिया है, इस कदर अंधेरा उड़ेल दिया है कि हमें उस सात साल की बच्ची की रुदाली भी नहीं दिखाई दे रही है। तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया और इस पूरे घटनाक्रम के पीछे एक भारतीय जनता पार्टी के विधायक का भी हाथ है। उस पर कोई अंकुश लगाया गया? नहीं लगाया गया। police ने खानापूर्ति के तौर पर यह कार्रवाई कर दी है, मगर मैं दावे के साथ कह सकता हूं दोस्तों, जिस तरह से यह शख्स अश्विनी उपाध्याय एक दिन के अंदर रिहा हो गया था, एक दिन के अंदर इसको बेल मिल गई थी, इस आदमी को भी बेल मिल जाने वाली है, इन्हें भी कुछ नहीं होने वाला है। दोस्तों, मेरी लगातार बातचीत हो रही है पत्रकारों से और उनका यह कहना था कि देखिए, पूरा मामला शुरू हुआ दो परिवारों के बीच रंजिश को लेकर, एक नाली को लेकर, एक सिविक मामला था और वो मामला बढ़ता गया, जिसमें एक परिवार ने बाद में जाकर यह आरोप लगाया कि हमारी चौदह साल की बच्ची को जो है ये लोग छेड़खानी करते थे। बीबीसी की रिपोर्ट क्या कहती है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं और इसके बाद मैं आपको बतलाऊंगा कि असरार अहमद के साथ किस तरह की नाइंसाफी हुई। इस घटना के पीछे 9 जुलाई को हुई एक अन्य घटना को बताया जा रहा है, जब बर्रा आठ निवासी एक परिवार की नाबालिग लड़की से कुछ युवकों ने कथित तौर पर छेड़खानी की थी। आरोप है कि परिवार के विरोध करने पर अभियुक्त धर्मांतरण का दबाव बनाने लगे। पीड़ित परिवार ने police से शिकायत की, लेकिन उनकी रिपोर्ट दर्ज नहीं हुई। लड़की की मां ने बीबीसी को बताया, हमारी चौदह साल की बेटी को ये रोज छेड़ते थे, शिकायत करने पर मारने पीटने की धमकी देते थे, धर्म परिवर्तन का भी दबाव बनाते थे। हमने अपनी शिकायत में धर्मांतरण की बात भी कही थी, लेकिन police ने एफआईआर में सिर्फ छेड़खानी की धारा लगाई थी। अब आगे गौर कीजिएगा। वहीं इस बात की जानकारी होने पर बजरंग दल के कुछ कार्यकर्ता बुधवार को अभियुक्तों के घर पहुंचे, लेकिन उनके न मिलने पर उनके एक रिश्तेदार असरार अहमद को घर से घसीट लाए और सार्वजनिक तौर पर पीटने लगे। आरोप है कि इस दौरान police वहां मौजूद रही और मूक दर्शक बनी रही। असरार अहमद का इस पूरे मामले से कोई लेना देना नहीं है, जो भी इन दो परिवारों के बीच रंजिश चली आ रही थी, कुछ लेना देना नहीं है। दो चीजें उभर कर आती हैं। एक तरफ समाज के अंदर इतना जहर भर दिया गया है मेन स्ट्रीम न्यूज चैनल्स के जरिए और भारतीय जनता पार्टी की सरपरस्ती के जरिए कि जो भीड़ मारती है वो ये नहीं देख रही है कि हम किसे मार रहे हैं। उन्हें सामने सिर्फ एक मुसलमान दिखाई दे रहा है, उसका दोष है या नहीं वो देख भी नहीं रहे हैं। और वैसे भी अगर किसी का दोष है तो उस पर कार्रवाई किसके अंतर्गत होनी चाहिए बताइए? कानून के अंतर्गत होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? अगर एक पक्ष ने तमाम चीजें की भी, जैसा कि एक पक्ष आरोप लगा रहा है, चाहे वो छेड़खानी का हो या धर्म परिवर्तन का हो, तो इसमें असरार अहमद का क्या दोष है? मैं फिर आपसे पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, एक तरफ तो आप इन्वेस्टमेंट की दुहाई कर रहे हैं और दूसरी तरफ कानपुर के अंदर यह हो रहा है।
किसानों की अगुवाई कर रहे किसान नेताओं ने योगी सरकार की नीति और नीयत पर ढेरों सवाल उठाए और कहा, police हमारे पीछे तभी से पड़ी थी जब हम किसान आंदोलन को समर्थन देने के लिए पूर्वांचल में जागरूकता अभियान पर निकले थे। हमारे आंदोलन को कुचलने के लिए सरकार ने सिर्फ पैदल मार्च ही नहीं रोका, बल्कि मेन स्ट्रीम मीडिया में भी इस मामले पर कहीं कोई खबर भी नहीं छपने दी। अपने अधिकारों के लिए पूर्वांचल के किसान भी पीछे लौटने वाले नहीं हैं। हम योगी सरकार को घेरेंगे और सत्तारूढ़ दल पर दबाव बनाएँगे कि कॉरपोरेट घरानों को खुश करने के लिए लाए गए ये तीन नए कृषि कानूनों को तत्काल वापस लें। किसान आंदोलन को लेकर यूपी की योगी सरकार सचमुच बहुत डरी हुई है। इसकी बड़ी वजह है विधानसभा चुनाव। इस राज्य की करीब 300 सीटें ग्रामीण इलाकों की हैं। इनमें 70% वोटर किसान और मजदूर हैं। भाजपा को लगता है कि अगर पश्चिम की तरफ पूर्वांचल में भी किसान योगी सरकार के खिलाफ बगावत पर उतर गए तो पार्टी का जनाधार मिट्टी में मिल सकता है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को आभास है कि भाजपा सरकार में कोई भी ऐसा प्रभावी किसान नहीं है जो किसानों से सीधा संवाद करने की जिम्मेदारी ले सके, इसलिए वह खुद किसानों को साधने में जुटे हैं। योगी की पहल पर भाजपा जगह-जगह किसान सम्मेलन कर रही है। छत्तीसगढ़ के लेमरू हाथी रिजर्व के प्रोजेक्ट में भूपेश बघेल के नेतृत्व वाली congress सरकार की तरफ से हो रही देरी की वजह से हाथियों और नागरिकों की जान लगातार जा रही है। आलम यह है कि सरकारी आंकड़े कहते हैं बीते तीन सालों में 45 हाथियों और 204 नागरिकों की जान चली गई है। कोयला खदानों और अन्य तरह से जंगलों को नष्ट होने की वजह से हाथियों के रहने में खलल पड़ा है, जिसकी वजह से वह रिहायशी इलाकों की तरफ जाते हैं और फसलों इंसानों पर हमले करते हैं। जंगलों में इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से हाथियों की भी मौत होती है। जब 2017 में भूपेश बघेल की congress सरकार सत्ता में आई थी, उसने तुरंत ही जंगलों में कोल माइनिंग का काम बंद करवा के लेमरू हाथी रिजर्व के लिए 3827 स्क्वायर किलोमीटर जमीन अलॉट कर दी थी। मगर 2019 में सरकार ने अपना रुख बदल दिया और जमीन को लगभग आधा कर दिया। बाद में तो उसे कम करके चार सौ सत्तासी स्क्वायर किलोमीटर कर दिया गया था, मगर विरोध के बाद वो फैसला वापस ले लिया गया। हाथियों की तरफ से अब तक 204 जाने गई हैं और फसल नष्ट के पैंसठ हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। इसके साथ घरों और अन्य संपत्ति नष्ट होने के भी करीब 8000 मामले हैं। इस सब के बावजूद लेमरू हाथी रिजर्व को लेकर सरकार का रवैया लचर बना हुआ है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने पहली बार स्वीकार किया है कि covid 19 के इलाज के दौरान वेंटिलेटर पर रहे कुछ मरीजों की मौत अपर्याप्त ऑक्सीजन की वजह से हुई थी। केंद्र सरकार ने यह कहा कि आंध्र प्रदेश को छोड़कर किसी भी राज्य ने विशेष रूप से ऑक्सीजन की आपूर्ति की कमी के कारण covid 19 मरीजों की मौत की सूचना नहीं दी है। इस बीच स्वास्थ्य मंत्रालय की वरिष्ठ अधिकारी अपनी इस बात पर कायम है कि उन्होंने राज्यों से ये जानकारी मांगी थी कि कितने कोरोना मरीजों की मौत ऑक्सीजन की कमी के चलते हुई है।
द हिंदू ने एक वरिष्ठ अधिकारी के हवाले से कहा, हम इस तरह के आंकड़ों को हल्के में नहीं लेते हैं। एकत्र किया गया डेटा मंत्रालय के लिए यह सुनिश्चित करने में मार्गदर्शक साबित होता है कि हम किसी भी अंतर को पाटने और किसी भी प्रवृत्ति को जल्दी पकड़ने में सक्षम हो सके। covid 19 लहरों के दौरान राज्यों को पर्याप्त ऑक्सीजन और अन्य चिकित्सा आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए कई तत्काल उपाय किए गए थे। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 13 अगस्त को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 40,000 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज पाँच सौ पचासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी दौरान देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब बयालीस हजार मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में करीब 3000 मामले कम हुए हैं। देश में संक्रमित लोगों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ इक्कीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख तीस हजार लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव चार छह फीसदी यानी लगभग तीन करोड़ तेरह लाख मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव दो शून्य फीसदी यानी करीब चार लाख हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब तिरपन करोड़ डोज दी जा चुकी है, जिनमें से लगभग संतावन लाख इकतीस हजार वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के daily राउंड अप में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।